हरे कृष्णा। India या Bharat, इस वाद पर Bhagavad-Gita का क्या दृष्टिकोण हो सकता है? कुछ लोग ये कहते हैं कि नाम से क्या फर्क पड़ने वाला है, Bharat में लाखों गरीब लोग हैं, Bharat के और बहुत जो Bharat की जो सत्य है, जो सत्य स्थिति है, वह तो नाम से बदलने वाली नहीं है। तो यह सही है और ऐसे विचार गलत नहीं है, पहले से भी आ चुका है। शेक्सपियर ने कहा था कि एक नाम से क्या फर्क पड़ने वाला है, एक जो गुलाब है वो उतना ही सुंदर उसका सुगंध होगा, किसी और नाम से बुलाए तो। ये पूर्णतया सत्य नहीं है। हाउएवर, तो क्या है कि अगर कोई वस्तु है और कोई व्यक्ति है, उन दोनों में एक संबंध जुड़ता है एक शब्द से। तो जब कोई व्यक्ति एक गुलाब का अनुभव कर रहा है तो अभी गुलाब को कोई और नाम देंगे तो उसका गुलाब के तो कोई गुण बदलने वाले नहीं है, पर उस व्यक्ति का अनुभव बदल सकता है। गुलाब इस शब्द से वो व्यक्ति के मन में जो स्मृतियां आती थी वो नए शब्द से नहीं आएगी। जो भाषा का तत्वज्ञान होता है, फिलोसॉफी ऑफ लैंग्वेज, उसमें कहते हैं कि शब्द के दो भाग होते हैं, दो गुण गुण होते हैं। एक है उसका डिनोटेशन, वह किसको संबोधित कर रहा है, और उसका कॉनोटेशन, मतलब वो वो किसकी याद दिलाता है, उससे क्या स्मृति होती है। तो क्या संबोधित करता है, क्या स्मृति होती है। तो शब्दों के द्वारा किस चीज की याद आती है वह भी महत्वपूर्ण है। इस यही तो कारण है कि कई बार कई राष्ट्रों ने, कई लो, कई लोग, कई जगह पे नाम का बदलीकरण होता है। और वैदिक शास्त्रों में ऐसे बताया गया कि नाम जो है वह महत्वपूर्ण है। इसीलिए तो परम सत्य के अनंत अनेक नाम है। विष्णु सहस्त्र नाम जो है उसमें भगवान विष्णु के हजार नाम बताए गए। क्यों हजार नाम? क्योंकि भगवान जो है उनके अनेक गुण हैं, और भगवान के जो अनेक गुण हैं तो उनमें से उनका अलग अलग नाम अलग अलग गुणों को हमारे स्मरण कराते हैं। तो इसलिए अभी जो शब्द है, जो नाम है, वह केवल एक प्लेस होल्डर नहीं है कि इस जगह पे ये नाम डाल दो वो नाम डाल दो, कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला है। जैसे कोई इलाका है, कोई जा, कोई जायदाद है, उसका आज ये मालिक है, उसका है, ऐसा नहीं है। वो जो नाम है वो केवल प्लेस होल्डर नहीं है, वो पॉइंटर है, वो रिमाइंडर भी है। वो वो उस व्यक्ति के किसी उस वस्तु के किसी चीज की ओर, किसी गुण की ओर वो पॉइंट करता है और वो व्यक्ति को किसी चीज को रिमाइंड करता है। तो ये प्रिंसिपल है। तो अब इसका प्रैक्टिस Bharat और India के दृष्टि में कैसे हम अप्लाई कर सकते हैं कि अभी ये ना, ना दो नाम है, किस चीज की याद दिलाते हैं हमको।
India जो है ये एक एक्सट्रिंसिक और जियोग्राफिकल, ये बाह्य बाहर बाहर वालों ने दिया हुआ नाम है और ये एक भूगो, भूगोल के आधार पर बताया गया है। तो मतलब क्या है कि जब परदेश से लोग आए थे भारत में, तो उन्होंने ये नाम भारत को दिया है। प्राचीन काल से भारत, भारतीय India नाम इस्तेमाल नहीं कर रहे थे भारत में। और जो इंदु रिवर, इंदु नदी थी, उसके इस पर जो लोग रहते हैं उनको India नाम से पहले बताया। पहले सिंधु नदी थी, उसको सिंधु, उसको हिंदू बताया गया, फिर इंदु इंदु नाम बताया उसका, उस नदी का हो गया, तो फिर वो India हो गया। भारत ये नाम है, ये प्राचीन काल से यहाँ पे आ रहा है। इसका उल्लेख महाभारत में आता है, श्लोक में भी आता है, और खास करके यह भारत वंश के जो महान राजा थे भारत, उनसे उनको भी संबोधित करता है। तो भारत का जो रिच हिस्ट्री है, जो बड़ा ही महान इतिहास है, उसकी ओर संबोधित करता है। और उसके परे इसका एक तत्वज्ञानी और आध्यात्मिक महत्व भी है। भारत ये शब्द का अर्थ क्या होता है? भा मतलब जो भास्कर, जो ज्योति, जो लाइट है, और रथ मतलब जो उसमें रत होना, उसमें एकाग्र होना। तो भारत मतलब जो ज्योति में रत है, जो ज्ञान की ज्योति है, जो दिव्यता की ज्योति है, जो भक्ति की ज्योति है, जो आध्यात्म की ज्योति है, जो ज्योति मानव को अपनी पूर्णता तक ले जाती है, ऐसे ज्योति की खोज में रहना, उसमें अपना जीवन जीना, यह भारत के प्राचीन संस्कृति और इतिहास को और भी अच्छी तरह संबोधित करता है। क्योंकि क्या है इसमें, ये सूचित करता है। वो क्या करता है, हमें बताता है कि भारत में अनेक ऋषिगण हुए जो ज्ञान की खोज में अपना सारा जीवन समर्पित किया है। न केवल खुद उन्होंने ज्ञान की ज्योति प्राप्त की है, पर उन्होंने दुनिया को भी वो ज्ञान की ज्योति दी है। और भारत में ऐसे न केवल सीयर्स पर सीकर्स भी रहे, न केवल संत पुरुष, साधु पुरुष, पर साधक भी रहे हैं जो ज्ञान की अभिलाषा करते हैं, जो ज्ञान विद्या की ज्योति में अपना जीवन जीने का प्रयास करते हैं। और जो उपनिषदों में बताया गया तमसो मा ज्योतिर्गमय, कि आप अज्ञान से, अंधकार से आप ज्योति की ओर जाओ। वो उसका भाव यह है कि हम सब और ज्ञान के आधार पर, विद्या के आधार पर हमारा जीवन जिए, विद्या के अनुस की ओर की खोज करें और फिर उसके अनुसार हमारे जीवन को और अच्छा बनाएं। और यह जो भाव है, यह तो न केवल भारत के लिए पर सारे विश्व के लिए कल्याण का भाव है। तो अगर ये जो नाम बदलते हैं, भारत ये नाम, उससे जो सूची, उससे जो स्मृति होती है वह बहुत प्रोफाउंड है, बहुत गूढ़ है, बहुत बहुत व्यवहारिक दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है।
तो जो नाम होते हैं उससे जो हिस्टोरिकल नैरेटिव होता है, जिस प्रकार की कहानी बताई गई है इतिहास में, वो आती है। और नाम बदलने से लोगों की स्मृति बदलती है। तो अगर भारत ये नाम लेने से भारतवासियों को प्रेरणा मिलती है कि जो हमारी प्राचीन विज्ञान की परंपरा है, पद्धति है, ज्ञान की संस्कृति है, उसकी और उसका और अन्वेषण करे, उससे खुद को ज्ञान में भारत ज्ञान में रत करे और फिर ऐसा जो ज्ञान है वो विश्व को और बटोरे, तो फिर वह उससे भारतीय नाम सार्थक हो जाएगा। फिर तीसरा आता है प्रेफरेंस। तो जो लोगों को इतिहास पता है भारत का, जो लोगों को भारत की संस्कृति पता है, उनके लिए ये भारत नाम जो है वह बहुत मायने रख सकता है, क्योंकि उससे जो कल्चरल आइडेंटिटी है ना, कि हमारा सांस्कृतिक दृष्टि से कौन है, क्या हमें बाहर और बाहर और लोग अलग लोगों ने नाम दिया है वो हम स्वीकार कर रहे हैं, या हम हमारे इतिहास के आधार पर हमारा नाम ले रहे हैं, तो उससे बहुत फर्क पड़ता है उनके लिए। और आज जैसे भारत और जागृत हो रहा है विश्व के मंच पर और असर्टिव हो रहा है और अपना प्रभाव दिखा रहा है, और साथ साथ अंदर भी अपनी अपनी ही जो प्राचीन संस्कृति, उसकी विद्या है, उसके जो रिसोर्सेज है, उसे जो प्राप्त होता है इंडियन नॉलेज सिस्टम्स, उसकी ओर और खोज कर रहा है। तो ऐसे ऐसे समय में, ऐसे देश में अपना नाम बदलना ये बहुत अच्छा हो सकता है, वही खोज को आगे बढ़ाने के लिए, तो आध्यात्मिक ज्ञान की खोज को आगे बढ़ाने के लिए। तो इसीलिए अगर उनको कुछ लोगों का ये प्रेफरेंस है तो उसे रोकना नहीं चाहिए। और India that is Bharat, ये भारत के संविधान में ही है, तो इसीलिए कोई अगर भारत नाम इस्तेमाल करता है तो उस पर इतना विवाद करने की क्या जरूरत है। और साथ साथ अगर कोई इंडिया नाम प्रेफर करता है तो ऐसे लोगों को हमें बुरा बोलने की जरूरत नहीं है। जो ऋग्वेद में बताया गया कि एकम सत विप्र बहुधा वदंती, एक सत्य है उसके अनेक नाम होते हैं, तो भारत के भी अनेक नाम हो सकते हैं। तो कोई अगर India यूज करना चाहता है तो जरूर कर सकते हैं वो, पर जो भारत प्रेफर करते हैं उन्हें भी वो करने देना चाहिए। तो इस तरह से Bhagavad-Gita के देखा हमने प्रिंसिपल कि नाम मैटर करते हैं, जो वस्तु के गुणों को बदल नहीं बदलते हैं, पर लोग जो नाम इस्तेमाल कर रहे हैं उनकी स्मृतियों को बदलते हैं। और प्रैक्टिस में भारत का नाम जो है वह अंतरंग भारत के भारत की संस्कृति में ही इस्तेमाल किया गया है, और वो न केवल ऐतिहासिक दृष्टि से पर एक तत्वज्ञान या आध्यात्मिक दृष्टि से भी वह महत्व रखता है। और फिर यह जो है सबको चुनाव होना चाहिए कि वह अगर जो लोग भारत नाम इस्तेमाल करना चाहते हैं उसे जरूर करने का मौका देना चाहिए। इससे जो भारत क्या कि नाम की जो सार्थकता है उसे पूर्ति होने में हम प्रेरणा और गति मिल सकती है। हरे कृष्णा।